हेई गाईज वेलकम बैक दो और उन यूटूब चैनल से विल टेकनिकल तो दोस्तो आप लोगों इने स्केवेशन की बहुत सारी चेक्लिस्ट की वीडियो अरड़ी देख रखी है इसमें आपने देखा होगा कि हाउस कंस्रक्शन का अगर स्केवेशन हो रहा है या बिल्डि इसलिए भी हो जाता है दोस्तों क्योंकि रेलवे स्टेशन अगर एफोबी के पास आप काम कर रहे हो तो बगल में हो सकता है जस्ट के एक एक एक्जिस्टिंग लाइन हो रेलवे की तो काफी इंपोर्टेंट है और बहुत सारे प्रिकॉशन निकल कर वहां पर आ जाते है म परेशन को सब्सक्राइब करो बेल आइकन को zinc और करो सो इस समें का सब्बसे पहला चैकरिस तो यही होता कि आपके पास लेयाओट लिए होना मतलब यह कि आपको dimensions पते होना चाहिए और आपका क्या depth रहने वाला कितने depth तक आपको excavate करना यह आपको पता होना चाहिए दूसरा सबसे important point यह है दोस्तों कि जो railways में काम होते है जो FOB का excavation होता है तो यहां पे आपको error जादा नहीं रखना होता बहुत कम आपको जगा दिया जाता है error का मतलब plus minus 5 mm उससे जादा नहीं तो उसको मारने के लिए आपको TS का जरूत होता है TS में बहुत कम errors आते है ठीक है तो TS आपको point marking कर लेना है और उसी point के हिसाब से चूना marking करना है उसके बाद ही आप excavation शुरू करवा सकते हो उससे पहले आप excavation शुरू भी नहीं करा सकते हो तो make sure आपका layout plan ready हो उसके असाब से marking हो और आपको excavation शुरू करने से पहले सारे points को recheck कर लेना है दिन दोस्तों जो machine का moving zone है उसके entire area में आपको perfect barricating करनी है बहुत important है दोस्तों अगर कोई वहाँ पर अचानक से आ जाता है और machine घूम जाता है तो problem हो सकता चोट लग सकती है और क्यूंकि ये railway construction है आप station में काम कर रहे हो तो बहुत सारे passengers वहाँ पर रहते हैं ठीक है तो आपको वहाँ पर perfect barricating करनी है यहाँ पर नहीं किया गया यह mistake है आपको उसको check करना है barricating है या नहीं और उसके बाद भी आपको एक अपना supervisor तो ज़रूर वहाँ पर रखना है कि कोई गलती से barricating cross करके अंदर ना आ जाए आप जो checklist आप जानने वाले हूँ यह railway construction के लिए जैसा आप देख सकते है FOB का excavation चल रहा है बट जस बगल में आपका track भी है ठीक है trains आती है तो आप अगर सोचो कि वहाँ पर train आ रही है बगल में machine है तो यह कितना जादा dangerous है कभी भी कुछ भी हो सकता है ऐसा भी हो सकता है कि अचानक से machine का जो boom है वो track पर आ जाए train आ जाए machine बंद हो जाए मतलब बहुत बड़ा हासा हो सकता है ठीक है तो आप ऐसे ही वाँप excavation नहीं कर सकते हो दोस्तों आपको on return block के लिए apply करना होता है station master के पास block क्या होगा कि वो certain time period के लिए half an hour एक घंडा के लिए क्या करता है उस main line को उस line को ही block कर देता है मतलब उस line पे उतने देर के लिए कोई भी trains नहीं आने वाली है सबसे पहले आपको block के लिए apply करना है जब block confirm हो जाएगा उस time पे उस time में ही आपको excavation करना है ठीक है complete हो या नहीं हो for example अगर आपको एक से दो का block time मिल रहा है तो उसी एक घंटे में आपको excavation करना है जितना हो पहे आपको maximum करना है क्योंकि block बार बार भी नहीं मिलता है लेकिन जब तक block नहीं मिल रहा है किसी भी हाल में आपको अपने machine को track के पास भी लेकर नहीं आना excavation तो बहुत दूर की बात है दोस्तो एक और important point यह है दोस्तो कि आप block पे तो काम कर रहे हो ठीक है trains नहीं आने हो still आपको एक supervisor वहाँ पे रखना है जिसकी पास दो flags होंगे green and red ठीक है समझो बात को हमारा जो construction line है ना बहुत बात चीज़े हमारे according नहीं हो पाती है for example कि एक से दो आपका block time था ठीक है ज़स दो बशे से पहले machine कुछ खराबी आ जाती है machine का boom चला जाता है main line पे station master को पता नहीं है machine खराब हो गया machine अपनी जगह से हिल भी नहीं रहा है boom main line पे आ गया block खतम हो गया train को signal मिल गया कि अब वो उस track पे आ सकता है अचानक से train आ गई ठीक है उतना time नहीं है कि आप station master को खबर करो गया train station master जो वहाँ पे train चला रहा है loco pilot उसको खबर करेगा और वो train stop करेगा at that time आपके पास flag होना चाहिए emergency में कि आप उस flag को दिखा के train को stop करोगे तो आपके पास red flag और green flag होना चाहिए red flag अगर आप दिखाते हो तो train जो चला रहा उसको मालूम चल जाए कि आगी डिंजर है वो emergency brake लगा सकता है तो आपके पास दो flags होने चाहिए और supervisor तो वहाँ पर minimum दो होना ही चाहिए एक जो बैरिकेटिंग पर नज़र रखे दूसरा जो सिर्फ उसका काम होगा कि मेल नाइन के तरफ देख कर रहे कि कोई भी train वहां से आ तो नहीं रहा है उसके बाद है दोस्तों हो कि आपको अपनी डेप मेंटेन करनी है लेकिन अपर आपको अ प्रियंस कितना वहीं दे जेन करें जाएगा कितने जो जाने अद्सक्रारण करना है 100 mm PCC आएगा और दिन आपका foundation शुरू हो जाएगा ठीक है तो आप उसी तरीके से क्या करोगा जो RL होगा उसमें आप माइनस कर दोगे 1.5 मीटर बॉटम का RL आपको मिल गया और फिर आपको auto level machine से depth को check करते रहना ठीक है आप उसको set करोगे back site लोगे HI निकालोगे HI में क्या करोगे जो RLS को माइनस कर दोगे आपको staff reading मिल जाएगा staff reading से आपको हर वक्त चेक करके देख लेना है कि आपका जो bottom layer excavation का वह मिल गया की नहीं जब वह achieve हो जाता है तो फिर आप वहाँ पर machine को रोक के level करके वहाँ पर excavation का कम complete कर सकते हो और एक site experience है मैं आपको एक knowledge यह थी checklist दोस्तों और अगर कोई point मिस हो गया या कोई और चीज जानना है आपको तो आप मुझे कमेंट करकर ज़रूर पता सकते हो अदर्वाइस अगर वीडियो अच्छे लगा तो प्लीज वीडियो को लाइक करो चैनल को सब्सक्राइब करो और अपने दोसे को श्यार कर thank you